हेलो ट्रेडर्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा मार्केट Analysis Video. देखते हैं सेवेंथ ऑफ फेब यहाँ पे बेसिकली निफ्टी bank nifty का सॉरी bank nifty का एक्सपायरी होने वाला है। तो देखते हैं मार्केट में यहाँ पे कौन से लेवल के ऊपर ट्रेड किया जा सकता है और उसके पीछे उसका लॉजिक क्या है। देखिए वीडियो शुरू करने से पहले डिस्कस करेंगे कल हमने आपके साथ क्या डिस्कस किया था, मार्केट ने यहाँ पे किस तरह रिएक्ट किया है। हमने प्लान किया था कि अगर 750 लेवल के नीचे निकलता है तो डेफिनेटली यहाँ पे सेलिंग कंटिन्यूशन हो सकता है और मार्केट समवेयर लाइक जो 45,500 का जो लेवल है यहाँ तक यहाँ पे फॉल आ सकता है। लेकिन अगर फॉल आप देखते हो तो समवेयर लाइक थर्टी का मेरे ख्याल से यहाँ पे 27 का लो मारा है, राइट। तो एग्जैक्ट जो टारगेट था वहाँ तक आया नहीं और एक मुझे काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग सेलिंग एक्सपेक्टेड थी जो मुझे मॉर्निंग में ही नहीं दिखी। मतलब मॉर्निंग में जब मार्केट ने यहाँ पे लो ब्रेक किया उसके बाद जो एक स्ट्रेंथ देखने मिलनी चाहिए थी, अगर लेवल ब्रेकडाउन हुआ है एक अच्छी खासी फॉल का जो स्ट्रेंथ होता है वो देखने मिलना चाहिए, वॉल्यूम देखने मिलनी चाहिए, वो यहाँ पे नहीं मिला। और जब मार्केट यहाँ पे रिवर्सल कर रहा था तो मुझे लगा कि ये जो रेंज बनाया था जिसके बारे में हमने कल डिस्कस किया था, मार्केट यहाँ पे ट्रैप करते हुए इस तरह से ऊपर निकल सकता है। एंड फॉर that reason मैंने यहाँ पे समवेयर लाइक कॉल की तरफ पोजीशन बनाई थी। हार्डली टेन पॉइंट्स ऊपर जाके जो मेरा ट्वेंटी पॉइंट्स का स्टॉप लॉस होता है ऑप्शन में वो इसने हिट कर दिया। और उसके बाद अगर आप देखते हो मार्केट यहाँ पे आपका अप्रोक्सीमेटली लाइक कंप्लीटली आप बोलो साइडवेज ही चल रहा है। लेकिन देखिए दो दिन से मार्केट वही कर रहा है, bank nifty यहाँ पे साइडवेज है, कल उसकी एक्सपायरी है, तो यहाँ पे आज हमें मोमेंटम एक्सपेक्टेड था लेकिन मार्केट ने यहाँ पे सरप्राइज दिया। तो वेरी हाई प्रोबेबिलिटी है कि कल मार्केट यहाँ पे ट्रेंडिंग मूव दिखाने के चांसेस आर वेरी हाई। लेकिन वो कहाँ पे निकलेगा, किस तरह निकलेगा, उसके बारे में यहाँ पे इन डिटेल में डिस्कस करेंगे। और, और एक बात आ, मैंने इंस्टाग्राम पे इवन टेलीग्राम के ऊपर पोल लिया था कि बेसिकली अगर मैं लाइव स्ट्रीमिंग करूँ तो will will be will it be a good idea कि मार्केट आवर्स में मैं आपके साथ आऊँ यहाँ पे। एंड जो मुझे वहाँ पे मार्केट में दिख रहा है, जैसे कि अभी हम कुछ प्लान करते हैं और लेट से मार्केट कल एक अच्छा खासा सेटअप बनाता है उसी के फेवर में या फिर कुछ अलग बनाता है, तो मैं आपके साथ वहाँ पे लाइव आके आपको वहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ। At least let say one hour in a day, या फिर अगर पॉसिबल हुआ तो कंप्लीट ट्रेडिंग सेशन है वो भी मैं यहाँ पे करने का ट्राई करूँगा। बेसिकली शुरुआत में हम छोटे छोटे टाइम से शुरू करके मैं भी यहाँ पे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो काफ़ी लोगों ने उसके फेवर में वहाँ पे वोट किया है, तो उसके अकॉर्डिंग कल ही मैंने बेसिकली अमेजोन फ्लिपकार्ट से काफ़ी सारी चीज़ें मंगाई है जो स्ट्रीमिंग में हमें यहाँ पे हेल्प करेगी। तो हम डेफिनेटली विद इन अ वीक और टू वीक यहाँ पे हम शुरू करेंगे और फिर जैसे होगा मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट कर दूंगा, इवन इंस्टाग्राम पे भी कर दूंगा। Okay, coming back to the video, तो यहाँ पे हमें देखना, देखिए यहाँ पे एक ट्रायंगल बन रहा है, राइट। मार्केट गिर रहा है और यहाँ पे एक ट्रायंगल बन रहा है। नॉर्मली ये जो एंगल है ये नॉर्मली अपर साइड निकलने की कोशिश करता है, ओके, क्योंकि एंगल क्या है बेसिकली मार्केट नीचे नहीं कोशिश कर रहा है, लेकिन सेलर्स उतने स्ट्रांग नहीं है कि वो लेवल्स को ब्रेक करके और नीचे लेके जाए। और जैसे ही मार्केट सपोर्ट्स पे हिट कर रहा है, बायर्स यहाँ पे एक्टिवेट हो रहे हैं और मार्केट को यहाँ पे होल्ड कर रहे हैं। इसका मतलब करंटली bank nifty में ऑन the lower lower levels यहाँ पे बायर स्ट्रॉन्ग है। मतलब यहाँ से अगर ब्रेकआउट आता है तो काफी अच्छा रिस्क रिवॉर्ड मिल सकता है आपका। यहाँ पे एंट्री फॉर एग्जांपल यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली आपका स्टॉप लॉस एंड उसके बेसिस पे एक अच्छा खासा रिवॉर्ड है फोर्टी सिक्स थाउजेंड का लेवल, एंड उसके अगर ऊपर आता है तो forty six thousand three hundred भी यहाँ पे हमें अपर साइड देखने मिल सकता है। तो पॉसिबिलिटी इज क्वाइट गुड, एक अच्छा खासा यहाँ पे पैटर्न भी बनते हुए दिख रहा है। लेकिन ये जो अगर आप इंट्राडे के हिसाब से बात करते हो, पोजिशनल के हिसाब से तो काफी अच्छा है, लेकिन इंट्राडे के हिसाब से आप यहाँ पे एंट्री लेके इतना बड़ा स्टॉप लॉस डेफिनेटली मैनेज नहीं कर पाओगे। बहुत ही बड़ा यहाँ पे लाइक मोर देन हंड्रेड पॉइंट्स का आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस लग सकता है। कल एक्सपायरी है तो प्रीमियम डीके होगा, अगर मार्केट धीरे धीरे भी नीचे आता है तो आपका मोर देन नेसेसरी यहाँ पे लॉस होगा, प्रीमियम डीके होगा, तो इतना बड़ा स्टॉप लॉस डेफिनेटली प्लान नहीं किया जा सकता। तो अगर आपको बाइंग करनी है तो आपको देखना यह है कि कल अगर मार्केट सिर्फ 800 के ऊपर निकले, लाइक समवेयर लाइक आज का क्लोजिंग 700 के आसपास है एडजस्टेड क्लोजिंग, तो कल मार्केट अगर 45,780 से लेके ये 86 मतलब समवेयर लाइक 60 टू 70 पॉइंट्स का ये जो रेंज है, ओके, 45,780 से लेके 45,860 ये जो जोन है इसके रेंज में अगर bank nifty सस्टेन करता है पॉजिटिव साइड, लाइक यहाँ पे आके इस तरह से कुछ ट्रेड करने लगता है, तो डेफिनेटली कोई भी अगर मार्केट ब्रेकआउट देगा तो वो सस्टेन होने के चांसेस ज़्यादा मिलेंगे। फिर वहां पे हम यहाँ पे एंट्री लेके छोटा सा स्टॉप लॉस देके एक अच्छा खासा रिस्क टू रिवॉर्ड भी हमें फिर भी यहाँ पे मिल सकता है। तो डेफिनेटली bank nifty में अगर बाइंग साइड प्लान करनी है तो आपको वेट करना पड़ेगा प्रॉपर सिचुएशन होने के लिए, और उसके बाद ही आपको यहाँ पे ट्रेड प्लान करना है। बड़ा गैप अप खुल जाएगा तो डेफिनेटली बड़े लोगों ने यहाँ पे ऑलरेडी मोमेंटम कर दिया है, फिर वेट करना पड़ेगा क्या रिट्रेस करके फिर से बाइंग में आता है या फिर यहीं पे होल्ड करके एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिखाता है। वो बेसिकली हम जब खुलेगा उसके बेसिस पे यहाँ पे प्लान करना है। दूसरा है मार्केट अगर गैप डाउन खुल जाए तो देखिए, अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है तो इट विल बी एक सॉर्ट ऑफ अ सरप्राइज, फिर एक बहुत अच्छा सेल ऑफ भी आ सकता है। उसका मैं आपको लॉजिक बोलता हूँ। देखिए फर्स्ट हम थोड़ा निफ्टी की तरफ मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। देखिए निफ्टी क्या कर रहा है, गैप अप खुला ऊपर गया, फिर गैप अप खुला सस्टेन करके नीचे गिरा, फिर वापस गैप अप खुला आज वापस ऊपर आया है। एंड जिस पॉइंट से यहाँ पे सेल ऑफ आया था, ये वाला पॉइंट है सेल ऑफ का, पूरा का पूरा इसने रिकवर कर दिया है आज, राइट। तो निफ्टी यहाँ पे क्या दिखता है कि लोअर पॉइंट पे यहाँ पे बायर्स है, राइट। इवन सेम चीज हमने bank nifty में देखी थी कि इसी जोन के आसपास यहाँ पे बायर्स है, यहाँ भी बायर्स है, यहाँ भी बायर्स है। तो डेफिनेटली लोअर लेवल्स पे यहाँ पे दोनों तरफ निफ्टी हो bank nifty हो, यहाँ पे बायर्स है। लेकिन अभी हमें साइकोलॉजी समझनी है। देखो जो लोगों ने लोअर लेवल्स पे बाइंग करके गए हैं उनका टारगेट ये नहीं है, उनका टारगेट कि मार्केट यहाँ से ऑल टाइम हाई लेके निकल जाए, राइट। तो अगर यहाँ पे सस्टेन करता है डेफिनेटली मार्केट का टारगेट यहाँ पे twenty one thousand sorry twenty two thousand one hundred and twenty five के आसपास कुछ हाई हमारा, राइट। <clears throat> वही यहाँ पे 26, वही यहाँ पे ऑल टाइम हाई इसका निफ्टी का टारगेट होगा। क्योंकि अगर कल मार्केट थोड़ा नीचे भी आता है तो जो लोग यहाँ पे रिसेंटली एंटर किए वो डर सकते हैं, उनको स्टॉप लॉस हंट करके मार्केट इस तरह से ऊपर जाएगा। लेकिन जो लोग यहाँ पे मार्केट बना रहे हैं, मतलब जो लोगों ने बॉटम पे यहाँ पे बाइंग की है, राइट, बेसिकली दिस प्लेयर्स, तो इनको निकालना इतना ईजी नहीं होगा मार्केट के लिए, फिर मार्केट को नीचे आना पड़ेगा। अगर मार्केट यहाँ तक आता है तो डेफिनेटली फिर सेलर्स ज्यादा यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएंगे, फिर मार्केट यहाँ से नीचे आ सकता है, राइट। तो इसलिए अगर कल मार्केट यहाँ पे फ्लैट खुलता है, हल्का हल्का नीचे आता है, तो ये फिर भी बाइंग टेरिटरी में ही होगा। लेकिन सरप्राइज कब होगा कि यहाँ पे पूरा दिन मार्केट ने स्ट्रेच करते हुए बाइंग की तरफ लेके गए, बायर्स पूरी तरह यहाँ पे मार्केट को होल्ड कर रहे हैं, और कल अगर मार्केट डायरेक्टली यहाँ पे गैप डाउन खुल जाता है एक बहुत बड़ा, हल्का फुल्का गैप डाउन मैटर नहीं करेगा, लेकिन बड़ा गैप डाउन खुलेगा <clears throat> बड़ा गैप डाउन खुलेगा तो यहाँ पे एक अलग चीज बनेगी, वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए बाइंग की राइट। फिर उनका अगर मार्केट डायरेक्टली गैप डाउन खुलेगा तो ये बायर ये डर के मारे यहाँ पे निकल जाएंगे, उनका स्टॉप लॉस या फिर जो कुछ है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस वो हिट हो जाएगा एंड वो मार्केट से निकल जाएंगे, राइट। तो यहाँ पे बायर्स अभी इनका स्टॉप लॉस हिट हुआ है तो डेफिनेटली वो तुरंत एंटर नहीं करेंगे। अगर आप सेलर्स के व्यू से देखते हो तो आज का क्लोजिंग पॉजिटिव है, तो सेलर ने यहाँ पे एंट्री करने की कोशिश ही नहीं किया और मार्केट अगर डायरेक्टली नीचे खुलता है इस पॉइंट पे नए सेलर्स यहाँ पे एंट्री करने से डरेंगे, क्यों? ऑलरेडी इतना गैप डाउन खुला है, फिर कितना गिरेगा कितना नहीं, ये हमेशा डाउट रहेगा और फिर आराम से मार्केट यहाँ पे डाउन साइड की रैली कंटिन्यू कर सकता है। तो इस तरह से एक प्लानिंग हो सकती है। लेकिन वही मैंने आपको कहा कि मार्केट कहाँ खुलता है वो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसका ओपनिंग पोजीशन ही बताएगा कि मार्केट यहाँ पे कल कहाँ पे जाने के चांसेस है। ओके, तो उस तरह का कोई सिचुएशन बनता है, यहाँ पे bank nifty फ्लैट खुल के नीचे आता है या फिर बड़ा गैप डाउन खुलता है, दोनों केस में selling will be more preferable than buying. Okay, बस लेवल्स के लिए वेट करना है, कहाँ सस्टेन करता है वो देखना है, और कल एक ट्रेंडिंग मार्केट आपको डेफिनेटली bank nifty में एंजॉय करने के chances like probability very very ज्यादा है, लाइक वेरी वेरी हाई। ओके, तो अभी अगर निफ्टी की बात करते हैं, देखिए निफ्टी में दो सिचुएशन है, दो सिचुएशन बाइंग के लिए है और एक सिचुएशन सेलिंग के लिए। मतलब अगर आप बात करते हो कि किस तरह मोमेंटम हो सकता है, देखिए फ्लैट खुल के ऊपर निकल सकता है तो ये ब्रेकआउट हो जाएगा, ये वाला लेवल, ये वाला लेवल, ये वाला लेवल, तो डेफिनेटली एक ब्रेकआउट लेवल हो जाएगा। फिर वापस मार्केट हम देख सकते हैं कि ऑल टाइम हाई के आसपास जा सकता है। That is first case. दूसरा सिचुएशन क्या हो सकता है कि मार्केट खुला, थोड़ा नीचे आया, देखिए नीचे आएगा तो काफी लोगों ने इस तरह से ट्रेंड लाइन ड्रॉ की होगी, वो लोग बोले कि चलो मार्केट सेलिंग में आ रहा है, रेजिस्टेंस के पास से चलो सेल करते हैं, लेकिन सेल नहीं करना, मार्केट यहीं से फिर उस इस तरह से ऊपर जाके आपका स्टॉप लॉस हंट करते हुए अच्छी खासी रैली हायर साइड पे दिखा सकता है। तो इसलिए ये हुआ दूसरा सिचुएशन। तीसरा सिचुएशन होगा अगर मार्केट फ्लैट खुलता है, हल्का फुल्का गैप डाउन खुलता है, आपको तुरंत सेल नहीं करना है, आपको वेट करना है कि क्या वो 21,800 ये जो लेवल है इसके नीचे सस्टेन करता है। अगर करता है तो ही फिर सेलिंग के लिए प्लान कीजिए, फिर मार्केट यहाँ से आराम से इस लेवल के आसपास से एंड इवन 21,500 लेवल के आसपास भी गिर सकता है डिपेंडिंग अपॉन द स्ट्रेंथ. लेकिन प्लानिंग आपको 21,800 के नीचे ही करना है, इसके पहले आप प्लानिंग मत कीजिए सेलिंग का, क्योंकि लास्ट यूटर्न समय इस जोन के आसपास है, यहीं से मार्केट फिर से बाउंस करके ऊपर जा सकता है। तो कल का ओपनिंग बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर बहुत बड़ा गैप अप गैप डाउन खुलेगा तो रिटेलर्स के हाथ से एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली चली जाने वाली है। फिर उनको वेट करना पड़ेगा कि क्या मार्केट कुछ और लाइक अपॉर्चुनिटी बनाता है कि अपना नॉर्मल उसी ट्रेंड को कंटिन्यू करता है और रिटेलर्स को एंट्री करने के चांस नहीं देगा, या फिर मार्केट फ्लैट खुल के सबको यहाँ पे एंट्री का चांस देगा। तो देखेंगे कल। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you so much for watching.